Hi everyone, welcome back to new video. तो फ्रेंड्स, आप लोग को बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि भैया Internshala से ऑनलाइन ट्रेनिंग करने के बाद जब ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाता है तो certificate कैसे डाउनलोड करें और जो certificate होता है उसमें with और without परसेंटेज कैसे डाउनलोड करें, यानी कि online training certificate पे परसेंटेज लिखा हुआ certificate और बिना परसेंटेज लिखा हुआ certificate कैसे डाउनलोड करें। तो देखिए, जब आप Internshala से ट्रेनिंग कंप्लीट करेंगे, चाहे आप कोई ब्रांच से है, उसके बाद अगर आप फाइनल टेस्ट में थर्टी थ्री परसेंट लाते हैं तो आप certificate download कर सकते हैं फाइनल टेस्ट का, और वही आपका online training certificate होगा। उसी certificate को आप हर जगह रिज्यूमे में यूज कर सकते हैं। तो चलिए हम दिखाते हैं कैसे डाउनलोड करना है with और without परसेंटेज का certificate. तो चलिए हम mobile पे करके दिखाते हैं, आप चाहे तो लैपटॉप पे भी कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले दिखाते हैं mobile पे कैसे डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है। तो प्ले स्टोर में जाना है और सर्च करना है Internshala. उसके बाद इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो मेरे mobile में इंस्टॉल है, आप अगर आपके mobile में इंस्टॉल नहीं है तो इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स सबसे पहले आपको लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए होम बटन पर क्लिक करना होगा। तो देखिए यहाँ लॉगिन का ऑप्शन है, लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो जो भी ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन किए थे वो लॉगिन कर लेंगे। अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो आप फॉरगेट पासवर्ड करेंगे और ईमेल आईडी डालने के बाद सबमिट करेंगे। तो आपके ईमेल आईडी पे एक रीसेट पासवर्ड का ऑप्शन जाएगा, वहाँ पर जा कर के आप रीसेट कर लीजिएगा। तो रीसेट करने के बाद तो जैसे ही लॉगिन पे आएंगे, अगर आपको याद है तो लॉगिन में ईमेल आईडी डालिएगा और पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन कीजिएगा। तो चलिए हम एक स्टूडेंट का करके दिखाते हैं। तो जब आप लॉगिन कर लेंगे उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो देखिए लॉगिन हो जाने के बाद इस तरह से दिखाएगा, आपका नाम और आपका ईमेल आईडी दिखाएगा। बाकी नीचे में इंटर्नशिप, जॉब और कोर्सेज का ऑप्शन दिया रहेगा। तो चलिए दिखाते हैं कैसे डाउनलोड करना है certificate. तो सबसे पहले कोर्सेज पे क्लिक करेंगे। तो कोर्सेज में आने के बाद जो भी कोर्स पे आप इनरोल किए, यानी कि ऑनलाइन ट्रेनिंग जो परचेज किए थे, उस ट्रेनिंग पे जा करके नो मोर पे क्लिक करना है। तो चलिए ये स्टूडेंट सॉलिड वर्क्स लिया था तो सॉलिड वर्क्स ओपन करके नो मोर पे क्लिक करते हैं। आप चाहे तो यहाँ नीचे डायरेक्ट भी जा सकते हैं। प्रोग्रामिंग का आपका कोर्स प्रोग्रामिंग का था या फिर बिजनेस का था या फिर कोर इंजीनियरिंग का था, तो उसका सॉलिड वर्क्स था, तो सॉलिड वर्क्स पे क्लिक करते हैं। तो देखिए जैसे सॉलिड वर्क्स पे आएंगे तो यहाँ नो मोर का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करेंगे। तो इसी तरह से जो भी आपका कोर्स होगा वहाँ जाने के बाद नीचे नो मोर का ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करेंगे। तो जब आप फाइनल टेस्ट दे देंगे उसके बाद जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा तो देखिए यहाँ कंटिन्यू टू डैशबोर्ड, यानी कि डैशबोर्ड पर जा करके आप डाउनलोड कर सकते हैं certificate. तो चलिए यहाँ गो टू डैशबोर्ड पर क्लिक करते हैं। तो गो टू डैशबोर्ड पर क्लिक करने के बाद आगे दिखाते हैं क्या करना है। तो जैसे ही गो टू डैशबोर्ड पर क्लिक करेंगे उसके बाद नेक्स्ट पेज पर रिडायरेक्ट करेगा। तो यहाँ पे ऑनलाइन ट्रेनिंग पे ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो फर्स्ट ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है। तो जो भी ट्रेनिंग आप किए होंगे, कंप्लीट किए होंगे, उसका ऑप्शन दिया रहेगा और लिखा रहेगा गो टू ट्रेनिंग। तो जिस ब्रांच से होंगे, जो भी कोर्स आप चूज किए होंगे, उसके नीचे गो टू ट्रेनिंग का ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करेंगे।
तो देखिए इस तरह से आपका नाम लिखा रहेगा, वहाँ लिखा रहेगा congratulation on getting a certificate of completion. अगर आप थर्टी थ्री परसेंट से ज़्यादा लाएँ तो certificate download करने का ऑप्शन देगा। तो देखिए इसका हंड्रेड परसेंट है, तो अगर आप थर्टी परसेंट से थर्टी थ्री परसेंट से ऊपर लाएँ, thirty five, forty, fifty, ninety, ninety nine, hundred, तो आपको certificate download करने का ऑप्शन देगा। यहाँ पे देखिए प्रोग्रेस रिपोर्ट है, किस टेस्ट में आप कितना लाएँ, तो आपको certificate download करना है तो गेट certificate पे क्लिक करना होगा। तो गेट certificate पे क्लिक करेंगे तो नीचे रिडायरेक्ट करेगा। तो देखिए यहाँ डाउनलोड certificate का ऑप्शन आ जाएगा सबसे नीचे। तो यहाँ लिखा हुआ है minimum thirty three percent marks in the final test, तभी आपको certificate मिल सकता है। तो यहाँ डाउनलोड certificate पर क्लिक करते हैं। अब फ्रेंड्स बात करते हैं कि आपको without marks चाहिए या फिर with marks, यानी कि अगर आप जो हंड्रेड परसेंट है या फिर किसी का थर्टी परसेंट या फिर किसी का फोर्टी परसेंट, क्योंकि जिसका तो सेवेंटी एट्टी परसेंट है उसके लिए अच्छा है, बट जिसका थर्टी थ्री परसेंट है या फिर फोर्टी परसेंट है वो ट्रेनिंग का certificate कहीं दिखाएंगे, हो सकता है उन्हें वाइवा और इंटरव्यू में कम मार्क्स मिले। तो इसके लिए जिसका मार्क्स अच्छा है वो चाहे तो सौ मार्क्स कर सकते हैं, और अगर नहीं चाहे तो ऐसे ही without marks download कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले जैसे ओपन करेंगे तो अगर आपको मार्क्स शो करना है तो इस पर क्लिक कर देंगे। तो देखिए अब विदाउट यहाँ मार्क्स दिखा रहा है, पहले इस पर मार्क्स शो किया रहा था कि आपका फाइनल टेस्ट में कितना आया। तो अगर आपको मार्क्स चाहिए, यानी कि आपके certificate में मार्क्स लिखा हुआ रहना चाहिए, तो सौ मार्क्स ऑन certificate पे क्लिक कर दीजिएगा। कम परसेंटेज आया फाइनल टेस्ट में तो यहाँ पे नो कर देंगे। तो इस तरह से आप दोनों, आप चाहे तो दोनों डाउनलोड कर सकते हैं, एक सौ मार्क्स ऑन certificate का और एक without marks का। उसके बाद डाउनलोड एंड कंटिन्यू पे इस पर क्लिक करेंगे, ये डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आप चाहे तो प्रिंट करके जमा दे सकते हैं, आप अपना वाइवा और रिज्यूमे में लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से डाउनलोड कर लीजिए। बाकी कोई भी इशू होगा तो कमेंट कीजिएगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जा कर के आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं।